हाँ जी दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे UP polytechnic second semester students के लिए Applied Mathematics में मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में। एंड इस वीडियो को हम स्टार्ट करें इससे पहले हम आपके कंफ्यूजन को दूर करें कि ये डायग्राम देख के आप कहेंगे सर सिलेबस में परवलय है ही नहीं, किस तरीके से। आप में से बहुत सारे स्टूडेंट समझते होंगे बट कुछ स्टूडेंट्स ज़रूर कमेंट करेंगे, इसीलिए मैं इस डाउट को आपको क्लियर कर दे रहा हूँ शुरू में कि ये जो है वो परवलय चैप्टर से नहीं है, ये इंटीग्रेशन का क्षेत्रफल ज्ञात करने वाला जो चैप्टर है उससे है। इसमें जो है वो हम परवलय, दीर्घवृत्त, वृत्त, इन सब के छायांकित भाग का क्षेत्रफल इंटीग्रेशन के माध्यम से ज्ञात करते हैं। ठीक है, तो ये जो है वो आपके सिलेबस में है एंड इससे पाँच नंबर के क्वेश्चन आपके 2nd Semester Examination में ज़रूर पूछे जाएंगे। सो इसके जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं मैं आपको बता रहा हूँ एंड एक्सप्लेन करके उसको बताऊंगा। वीडियो जाहिर सी बात है थोड़ी सी लंबी होगी बट ये वीडियो आपको बहुत अच्छा और बहुत ज़बरदस्त हेल्प पहुंचाएगी। ठीक है, तो इस वीडियो को बनाने का मकसद सिर्फ और सिर्फ यही है कि आप जो है वो अपने 2nd Semester Examination में बेहतर मार्क्स ला पाएँ। तो इस वीडियो को स्टार्ट करें इससे पहले दोस्त, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड कलर के बटन को प्रेस करके आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं एंड इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए, क्योंकि ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल होने वाली है। चलिए दोस्त इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला हमारा क्वेश्चन है कि दिखाइए कि परवलय वाई स्क्वायर बराबर फोर ए एक्स का इसकी नाभिलंब जीवा से घिरा क्षेत्रफल आठ बटा तीन ए स्क्वायर होगा। ठीक है, ये आपको प्रूफ करना है कि जो नाभिलंब जीवा से घिरा जो क्षेत्रफल है वो आठ बटा तीन ए स्क्वायर होगा। ठीक है, तो यहाँ पे तो एक ही भाग क्षेत्रफल को जो है वह छायांकित किया है, लेकिन नीचे वाला भी भाग आपको ज्ञात करना है। लेकिन अगर हम एक को ज्ञात करके उसके दो को दो का गुणा कर दें तो फाइनली हमारा पूरा क्षेत्रफल आ जाएगा नाभिलंब से घिरा हुआ। ठीक है, तो पहले हम एक का निकालते हैं और उसमें दो का मल्टीप्लाई कर देंगे। तो चलिए सबसे पहले हम अब वाई स्क्वायर बराबर फोर ए एक्स परवलय इस तरीके से होता है, इसका मुंह जो होता है वो इस तरीके से होता है। ठीक है, एक्स अक्ष के सापेक्ष इसको सममित भी कहते हैं। ठीक है, कि ये परवलय एक्स अक्ष के सापेक्ष सममित है वाई स्क्वायर बराबर फोर ए एक्स। तो वाई बराबर क्या हो जाएगा, वाई बराबर हो जाएगा two under root A x, और अंडर रूट ए एक्स को हम ए, ए की पावर एक बटा दो और एक्स की पावर एक बटा दो भी लिख सकते हैं। ठीक है, समीकरण नंबर एक मान लेते हैं इसको। अब देखिए दोस्त, जीरो कामा जीरो जो है वो मूल बिंदु है और नाभि का निर्देशांक है ए कामा जीरो। तो जीरो से लेके ए, ए तक एक्स अक्ष पर अगर हम समाकलन कर दें तो ऊपर वाला पार्ट हमारा निकल के आ जाएगा और उसमें हम जो दोनों दो का गुणा कर दें तो पूरा नीचे और ऊपर दोनों पार्ट जो छायांकित किया गया है उसका क्षेत्रफल हमारा निकल के आ जाएगा। ठीक है, तो अभिष्ट जो छायांकित भाग का क्षेत्रफल अगर हम ज्ञात करें दोनों फलकों का जो घिरा है नाभिलंब से, तो दो मल्टीप्लाई कर रहे हैं यहीं पे। मैं आपको बता दूं कि दो गुणे और एक जो छायांकित यहाँ पे आपको चित्र में दिख रहा है उसका क्षेत्रफल। तो दो से जब एक का क्षेत्रफल गुणा करेंगे तो हमारा पूरा ऊपर और नीचे यानी कि L S L dash O L पूरे का क्षेत्रफल ज्ञात हो जाएगा। ठीक है, डायग्राम में देख लीजिए L S L dash O और दो का गुणा किसमें हो रहा है, एल एस ओ एल में। ठीक है, तो दो गुणे एल एस ओ एल का क्षेत्रफल, तो दो बाहर हो जाएगा चूंकि अचर है तो, और integration zero from A y d x. अब y का मान जो हमने निकाला है two under root A x, तो two under root A x यहाँ पे हम पुट करेंगे। तो चूंकि बाहर भी दो है तो दो दो कितना हो जाएगा चार, और ए भी जो है वो अचर है तो अंडर रूट ए यानी कि ए की पावर एक बटा दो भी बाहर कर लेंगे इंटीग्रेशन से। अब इंटीग्रेट कर देंगे जीरो फ्रॉम ए एक्स की पावर एक बटा दो को। ठीक है, तो फोर ए की पावर एक बटा दो बाहर हो जाएगा चूंकि अचर है तो, और ब्रैकेट के अंदर इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो x की पावर थ्री बटा दो और बटा थ्री बटा दो हो जाएगा। ठीक है, और लिमिट हमारा हो जाएगा जीरो फ्रॉम ए। तो सबसे पहले हम अपर लिमिट पुट करते हैं, फिर माइनस लोअर लिमिट। तो माई लोअर लिमिट जीरो है तो पूरा जीरो हो जाएगा। तो अपर लिमिट की बात करें तो चूंकि x की पावर तीन बटा दो और बटा तीन बटा दो है तो दो ऊपर आ जाएगा, तो दो बटा तीन x की पावर तीन बटा दो हम इसको लिख सकते हैं। तो चूंकि जो दो बटा तीन है वो अचर है तो इससे हम बाहर निकाल लेते हैं ताकि हमें लिमिट पुट करने में आसानी होगी। तो जो बाहर निकालेंगे तो बाहर चूंकि चार है और अंश में हमारा दो भी है तो चार दूनी के आठ बटा तीन हो जाएगा, और आठ बटा तीन और x की जगह पे a रखेंगे तो a की पावर तीन बटा दो हो जाएगा, और बाहर हमारा a की पावर एक बटा दो है तो a की पावर एक बटा दो और a की पावर तीन बटा दो का जब गुणा करते हैं तो गुणा करते समय घात जुड़ जाते हैं अगर आधार समान हो तो। ठीक है, तो घात को जोड़ दीजिए तो a की पावर एक बटा दो प्लस तीन बटा दो यानी कि a की पावर चार बटा दो यानी कि a की पावर दो, तो आठ बटा तीन a की पावर दो। तो ये हमारा प्रूफ हो गया, यही क्वेश्चन प्रूफ करने के लिए कह रहा था। ठीक है, यहाँ पे दोस्तों हमारा ये चीज़ ध्यान में रखने वाली बात है कि जब हम इस क्वेश्चन को आपको बता रहे हैं तो आपके हाथ में कॉपी और पेन होना चाहिए और इस क्वेश्चन को आप ऑन the spot solve कीजिए। बिल्कुल भी आपको जो है वो इसे केवल देखना नहीं है। मैथमेटिक्स की अगर वीडियो आप केवल देखते हैं तो ये बात मायने नहीं रखती, आप साथ साथ सॉल्व कीजिए और इस चीज़ को दो तीन बार आप रिवीजन कीजिए, क्योंकि ये क्वेश्चन पाँच नंबर में आपके पूछे जाते हैं। बहुत इंपॉर्टेंस है इन सारे क्वेश्चन का। तो I hope दोस्तों आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। अगर समझ में आया है तो हमें कमेंट में ज़रूर बताइए। दूसरा क्वेश्चन इस टाइप का पूछा जाएगा दोस्त कि वक्र एक्स स्क्वायर बराबर वाई कॉमा वाई बराबर एक्स प्लस टू तथा एक्स अक्ष से घिरे क्षेत्र का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो सबसे पहले तो इसमें हमारा दो दिया गया है, एक तो परवलय का समीकरण और एक रेखा का समीकरण। तो इन दोनों को जो समीकरण है उनको सॉल्व करके एक्स और वाई की वैल्यू हम निकाल लेते हैं। तो दोनों समीकरण को अगर आपको सॉल्व करना आता होगा तो आप सॉल्व कर लेंगे। कैसे करेंगे, y की वैल्यू अगर समीकरण नंबर एक में रख देंगे x plus two और इसको पक्षांतर करके क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगा, उसको सॉल्व करेंगे तो हमारी वैल्यू आ जाएगी माइनस एक कामा दो, ठीक है। तो अब क्या इससे क्या स्पष्ट होता है, इससे ये स्पष्ट होता है कि माइनस एक से दो तक का इंटीग्रेशन हम कर देंगे एक्स अक्ष पे, तो वही हमारा लिमिट हो जाएगा माइनस एक और दो, ठीक है। तो इससे घिरे क्षेत्रफल को ज्ञात करने के लिए सबसे पहले तो आपको ये जानना होगा कि एक्स स्क्वायर बराबर वाई परवलय इस तरीके से होता है, जैसा कि आप ऊपर देख पा रहे होंगे, और y बराबर एक्स प्लस टू ये रेखा है, और ये जो घिरा क्षेत्रफल है जिसको छायांकित किया गया है उसी का हमको क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो अगर हम पूरे रेखा का जो है वो निकाल लेते हैं क्षेत्रफल तो पूरा हमारा होगा, और उसमें से परवलय को घटा देंगे तो हमारा छायांकित भाग का क्षेत्रफल निकल जाएगा, ठीक है। तो अभिष्ट क्षेत्रफल बराबर integration minus one from two y और वक्र के लिए यहाँ पे स्पष्ट किया गया है, वक्र का समीकरण देके dx, फिर माइनस, चूंकि परवलय को घटाना है तो minus integration minus one from two y परवलय का समीकरण और dx। अब आपको कंफ्यूजन हो रहा है कि इंटीग्रेशन के ऊपर माइनस वन और टू क्या है, तो चूंकि अभी अभी जो हमने दोनों समीकरण को सॉल्व करके x और y की वैल्यू निकाली है, तो x की कोऑर्डिनेट है, चूंकि x अक्ष के से घिरे क्षेत्रफल को ही हमको ज्ञात करना है, तो x की दो वैल्यू आई थी, कौन कौन सी, एक माइनस वन और एक दो, तो इसीलिए हमने दोनों लिमिट को ले लिया, उसके बाद सॉल्व कर देंगे, ठीक है। चलिए यहाँ पे हम सॉल्व करते हैं, तो x प्लस टू को अगर सॉल्व करेंगे तो इंटीग्रेशन में तो हमारा आ जाएगा x का एक्स स्क्वायर अपॉन टू और टू का हो जाएगा टू और dx, तो dx का होता है x, तो टू एक्स हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे x square plus two x और इसके ऊपर जो है वो minus one from two limit लगा है, ठीक है। और फिर माइनस एक्स स्क्वायर को करेंगे इंटीग्रेट तो एक्स क्यूब अपॉन थ्री होता है, और इसका भी लिमिट लगा देंगे तो माइनस वन फ्रॉम टू होगा। अब लिमिट पुट करेंगे, सबसे पहले अपर लिमिट पुट करते हैं तो अपर लिमिट टू है तो टू का स्क्वायर चार हो जाएगा बटा दो यानी कि दो, और फिर इसमें करेंगे तो दो दूनी के चार, तो चार प्लस दो हो गया, अपर लिमिट पुट कर दिए तो। फिर माइनस का चिन्ह लगा के लोअर लिमिट पुट करते हैं, लोअर लिमिट माइनस वन है तो माइनस वन का स्क्वायर प्लस वन ही होगा, तो वन बाई टू और माइनस टू, तो इसे सॉल्व करेंगे। फिर माइनस, अब लोअर लिमिट पुट करेंगे जो कि हमारा है, सॉरी इसका दूसरे पद का जो है एक्स क्यूब अपॉन थ्री, इसमें अपर और लोअर लिमिट पुट करेंगे तो अपर लिमिट पुट करेंगे तो कितना आएगा एट अपॉन थ्री, और लोअर लिमिट पुट करेंगे तो कितना आएगा, यहाँ पे चूंकि एक्स क्यूब है तो माइनस वन अगर पुट करेंगे तो माइनस में वैल्यू आएगी और माइनस से फॉर्मूला में भी होता है, तो माइनस माइनस प्लस हो गया, तो eight by three plus one by three. अब इसे जब सॉल्व करेंगे दोस्तों तो ये तो जोड़ना घटाना आपको आता ही होगा, तो यहाँ पे हमारा नाइन बाई टू आ जाएगा। तो नाइन बाई टू भी आप वर्ग इकाई लिख सकते हैं या फिर इसको और भी डिफाइन करके चार सही एक बटा दो भी आप लिख सकते हैं, ठीक है। तो हमारा फाइनली इस जो छायांकित भाग का क्षेत्रफल होगा वो निकल के आ जाएगा। मेन बात आपको ये ध्यान में रखनी है कि इस छायांकित भाग का क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए जो रेखा का समीकरण है उसको इंटीग्रेट करके परवलय के समीकरण में से घटा देंगे तो हमारा छायांकित भाग का क्षेत्रफल आ जाएगा। ठीक है, तो ये बातें आपको ध्यान में रखनी है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। एंड इस टाइप के क्वेश्चन जब मैं बता रहा हूँ तो आप कॉपी पेन लेके इसे सॉल्व जरूर करें। अब दोस्तों बढ़ते हैं हम अपने नेक्स्ट टाइप के क्वेश्चन की तरफ। ये टाइप का क्वेश्चन हमारा कुछ इस तरीके से है कि दिखाइए कि परवलय परवलयों वाई स्क्वायर बराबर फोर ए एक्स तथा एक्स स्क्वायर बराबर फोर ए वाई के बीच का क्षेत्रफल सोलह बटा तीन ए स्क्वायर होगा। ठीक है, तो इस टाइप के क्वेश्चन को करने के लिए जैसा कि मैंने प्रीवियस क्वेश्चन में बताया कि जब दो समीकरण दिए होंगे तो इससे x और y की वैल्यू हम ज्ञात कर लेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, परवलय, पहला परवलय क्या दिया है, वाई स्क्वायर बराबर फोर ए एक्स, वो किस तरीके से होता है, x अक्ष के परितः सममित होता है। और एक्स स्क्वायर बराबर फोर ए वाई कैसा होता है, y अक्ष के परितः सममित होता है। ठीक है, तो एक्स स्क्वायर बराबर फोर ए एक्स है, वाई स्क्वायर बराबर फोर ए एक्स है, तो वाई बराबर कितना हो जाएगा, under root four a x. अब एक्स स्क्वायर की बारी आई तो एक्स स्क्वायर बराबर फोर ए वाई है, तो वाई बराबर कितना हो जाएगा, एक्स स्क्वायर बटा फोर ए। इसको समीकरण नंबर दो मान लेंगे। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पे हम क्या करेंगे कि समीकरण नंबर एक और समीकरण नंबर दो दोनों को अगर हम हल करेंगे और x और y की वैल्यू निकालेंगे तो दोस्तों हमें बताइए ना ज़रूर नीचे कमेंट्स में कि x की वैल्यू कितनी आई। दो वैल्यूज़ आएंगी, क्या आपकी भी वैल्यू ज़ीरो और फोर ए आई है या फिर नहीं आई है, और आई है तो उसके बाद से हम ज़ीरो और फोर ए तक इंटीग्रेट कर देंगे। करना क्या है कि y square बराबर फोर ए एक्स जो है, अगर हम y बराबर लिखेंगे तो two under root a x या फिर under root four a x आएगा। ठीक है, तो उसमें से अगर हम एक्स स्क्वायर बराबर फोर ए वाई वाले परवलय को घटा देते हैं, यानी कि इसका y वाला कोऑर्डिनेट निकाल के y बराबर x square upon four a इसको घटा देते हैं तो हमारा छायांकित भाग का क्षेत्रफल निकल जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे कह रहा है कि परवलयों के उभयनिष्ठ क्षेत्र ओ ए पी बी ओ का क्षेत्रफल, ओ ए पी बी ओ का क्षेत्रफल, यहाँ पे आप चित्र में देखिए जो छायांकित किया है वही है। ठीक है, तो उसका क्षेत्रफल निकालने के लिए क्या किया है, क्षेत्रफल ओ ए पी क्यू ओ का क्षेत्रफल, ओ ए पी क्यू ओ का क्षेत्रफल, यानी कि परवलय एक्स स्क्वायर बराबर फोर ए वाई स्क्वायर बराबर फोर ए एक्स वाले परवलय में से एक्स स्क्वायर बराबर फोर ए वाई ई वाले परवलय को घटा देने पे तो हमारा जो है वो आ जाएगा। तो वाई वन दोनों की वाई कोऑर्डिनेट में जो है वो वैल्यू निकालनी है, तो दोनों का वाई कोऑर्डिनेट में वैल्यू निकाल के और रख देंगे एक्स के पद में। ठीक है, तो integration zero from four a, चूंकि अभी हमने कहा था कि एक्स और वाई की वैल्यू निकाल के बताइए, तो चूंकि हम एक्स अक्ष के परिधि निकाल रहे हैं तो इसीलिए हमने कहा कि एक्स की दो वैल्यू आएंगी, एक तो ज़ीरो और एक फोर ए, तो लिमिट हमारी वही हो जाएंगी ज़ीरो और फोर ए। तो ज़ीरो from four a y one d x minus zero from four a y two d x. और वाई वन की जगह पे हमने रखा है क्या, हमने कहा है कि y square by four x वाला रखेंगे समीकरण। तो वाई वन की जगह पे अगर हम y बराबर निकालें तो two under root a x हो जाएगा, यानी कि under root four a x हो जाएगा। Under root four a x और two under root a x एक ही बात हुआ, ठीक है। Minus integration zero from four a और वाई टू की वैल्यू रखेंगे कितना, एक्स स्क्वायर बटा फोर ए। अब जो अचर है उसे बाहर निकाल लीजिए और इंटीग्रेट कर दीजिए। तो अचर यहाँ पे कौन कौन से है, टू अंडर रूट ए है पहले पद में, तो टू अंडर रूट ए को बाहर निकाल लिया, integration zero from four a x की पावर वन अपॉइंट टू यानी कि under root x d x. फिर माइनस दूसरा पद है हमारा वन अपॉइंट फोर ए जो अचर है उसे निकाल लेंगे, integration zero from four a x square d x, ठीक है। इसका भी हम इंटीग्रेशन करेंगे, तो इंटीग्रेशन करेंगे तो देखते हैं कि क्या आया है, ठीक है। तो two a two under root a बाहर निकला था और हमें इसका इंटीग्रेशन करना था, किसका, x की पावर वन अपॉइंट टू का। तो x की पावर वन अपॉइंट टू का इंटीग्रेशन होता है x की power three by two by three by two और ये लिमिट हमारा रहेगा जीरो फ्रॉम फोर ए। फिर minus one upon four a जो अचर था वो निकला और एक्स स्क्वायर का हमारा इंटीग्रेशन होता है x to the power three upon three और ये limit zero from four a है। अब अपर लिमिट और लोअर लिमिट पुट करने आपको आता होगा तो आप ज़रूर कीजिए, इस अपर लिमिट और लोअर लिमिट पुट कीजिए। क्यों करते हैं अपर लिमिट और लोअर लिमिट पुट? इसलिए करते हैं ताकि हमारी वैल्यू जो है वो करेक्ट आए और एकदम अचर से मुक्त हो, ठीक है। तो यहाँ पे हम अपर लिमिट पुट करेंगे, सबसे पहले फोर ए पुट करेंगे एक्स की जगह पे, तो फोर बाई थ्री आएगा और under root a. Four by three क्यों आएगा, क्योंकि x की पावर थ्री बाई टू है और बटा थ्री बाई टू है, तो टू जो ऊपर जाएगा और बाहर भी टू रखा गया है, तो दो दूनी के चार हो जाएगा और बटा तीन, तो चार बटा तीन अंडर रूट ए और चार ए की पावर तीन बटा दो। एक्स की जगह पे मैंने कहा अपर लिमिट पुट करना है तो फोर ए की पावर थ्री बाई टू और minus zero, lower limit zero हो जाएगा पूरा, क्योंकि जीरो है लोअर लिमिट तो एक्स की वैल्यू पे जीरो रखेंगे तो जीरो हो जाएगा। फिर दूसरे पद के लिए चूंकि हर में भी तीन है और हर में चार है, तो चार तीन बारह ए अचर है हमारा, और इसमें जो एक्स क्यूब है उसमें अगर अपर लोअर लिमिट पुट करेंगे तो एक्स की जगह पर अगर फोर ए रखेंगे तो फोर ए का होल क्यूब और माइनस लोअर लिमिट जीरो है तो जीरो हो जाएगा, ठीक है। अब गुणा भाग जोड़ जोड़ घटाना करेंगे तो हमारा फाइनली आंसर आप बताइए ज़रूर कि आया कि नहीं, सोलह ए स्क्वायर बटा थ्री, ठीक है। अगर आप हमारे साथ सॉल्व कर रहे हैं तो हमें ज़रूर बताइए ना कि सोलह ए स्क्वायर बटा तीन आया या नहीं आया आपको, ठीक है। अगर मैं आपको जोड़ घटाना गुना भाग सिखाऊं तो इसमें बहुत समय लग जाएगा और वीडियो बहुत लंबा हो जाएगी, ठीक है। तो आपको कंसेप्ट जो है सीखना है, करना क्या है इसमें कि दो का समीकरण दे दिया है और छायांकित भाग का क्षेत्रफल निकालना है, तो एक्स अक्ष के परिधि निकालना है तो परवलय का निकाल लेंगे जीरो से फोर ए लिमिट तक का, और उसमें से जीरो से फोर ए लिमिट तक के वाई सॉरी ऊपर वाले परवलय को घटा देंगे तो परवलय का जो है वो बीच का कॉमन वाला भाग छायांकित हमारा क्षेत्रफल निकल के आ जाएगा, ठीक है। तो इसे प्रैक्टिस कीजिए, एक दो बार आपको समझ में आ जाएगा।
नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्त हमारा, और ये क्वेश्चन आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि निम्न निश्चित समाकलन की सहायता से एक्स स्क्वायर बटा A square plus Y square बटा बी स्क्वायर बराबर एक का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। ठीक है, आप जानते हैं कि ये क्षेत्रफल का सब ये ये समीकरण जो है वो दीर्घवृत्त का समीकरण होता है। तो यहाँ पे आप डायग्राम देख पा रहे होंगे दीर्घवृत्त का, इसमें एक ही भाग को एक ही फलक को छायांकित किया है, लेकिन हम अगर एक फलक को निकाल के और चार से गुणा कर दें तो चारों का फलक निकल जाएगा। ठीक है, तो सबसे पहले तो जो समीकरण दिया होगा उसको y के पद में आपको लाना है। तो एक्स स्क्वायर बटा ए स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर बटा बी स्क्वायर बराबर एक को हम y के पद में लाएंगे तो क्या हो जाएगा, वाई स्क्वायर बटा बी स्क्वायर बराबर one minus x square upon A square. पक्षांतर किए हैं यहाँ पे, आपको ध्यान देना होगा। ठीक है, उसके बाद से आप एलसीएम ले लीजिए, बटा का जोड़ी, बटा का घटाना यहाँ पे कीजिए तो वाई स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा, A square minus x square बटा ए स्क्वायर। तो वाई स्क्वायर बराबर हम क्या लिख सकते हैं, चूंकि वाई स्क्वायर बटा बी स्क्वायर है तो बी स्क्वायर ऊपर चला जाएगा, तो बी स्क्वायर बटा ए स्क्वायर और A square minus x square bracket में हो जाएगा। तो चूंकि वाई स्क्वायर बराबर इतना है तो वाई बराबर कितना हो जाएगा, b upon A under root A square minus x square. यहाँ तक आप समझ पा रहे होंगे। अब क्या करना है कि y जब y की जब वैल्यू आ गई तो हमें क्या करना है, अब लिमिट निकालना है। तो ये चूंकि हम जानते हैं कि लिमिट क्या है कि ज़ीरो से ए तक है, क्योंकि यहाँ पे ज़ीरो है और ये आपका यहाँ पे ए कामा ज़ीरो है, यहाँ पे इधर लेफ्ट हैंड साइड में माइनस ए कामा ज़ीरो है, ऊपर ज़ीरो कामा बी है, नीचे ज़ीरो कामा माइनस बी है। ये आपको ध्यान में रखना होगा। ठीक है, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे कि ज़ीरो से ए तक का हम इंटीग्रेट कर देंगे इसके y की वैल्यू रख के। तो y की वैल्यू रखिए तो integration zero from a b upon a और under root a square minus x square d x. ठीक है, तो अब b अपॉन ए अचर है तो इसे बाहर निकाल लेंगे, तो b upon a integration zero from a under root a square minus x square. सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यहीं पे होगी, under root a square minus x square. आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स का इस फॉर्मूले का जो सोल्यूशन नहीं पता होगा, इसका फॉर्मूला नहीं पता होगा। तो अगर नहीं पता है तो याद कर लीजिए, x by two under root a square minus x square plus a square by two sine inverse x by a होता है। ठीक है, तो बी अपॉन ए और इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो इतना आएगा, इतना जो जितना फॉर्मूला अभी अभी मैंने बताया, तो उतने को लिख के और लिमिट रख देंगे ए ज़ीरो फ्रॉम ए। अब इसमें अगर दोस्त हम प्रीवियस क्वेश्चंस की भांति अगर हम अपर लिमिट और लोअर लिमिट पुट करेंगे तो कुछ इस तरीके से वैल्यू आएगी हमारी कि बी अपॉन ए बाहर रहेगा और ब्रैकेट के अंदर x की जगह पे ए हम पुट करेंगे तो ए बाई टू और अंडर रूट में ए स्क्वायर माइनस एक्स की जगह पे ए रखेंगे तो चूंकि एक्स स्क्वायर है तो a square plus a square by two sine inverse x की जगह पे एक रखेंगे तो ए से ए कट जाएगा तो ए हो जाएगा, एक हो जाएगा, ठीक है। फिर माइनस, अब लोअर लिमिट पुट करते हैं तो लोअर लिमिट जीरो है तो पहला पद जीरो हो जाएगा, फिर दूसरा पद भी जीरो हो जाएगा क्योंकि minus a square by two और साइन इनवर्स जीरो, तो साइन इनवर्स जीरो की वैल्यू जीरो हो जाती है, तो बचेगा क्या, केवल बचेगा हमारे से, देखिए सबसे पहला पद भी जीरो हो जाएगा कि ए स्क्वायर माइनस ए स्क्वायर घटा के जीरो और उसके बाद पूरा पद जीरो हो जाएगा, ठीक है। बचेगा क्या हमारा, ए स्क्वायर बाई टू और साइन इनवर्स एक, इसका मान होता है पाई बाई टू, तो पूरा हमारा क्या हो जाएगा पाई ए स्क्वायर बटा टू, ये हमारा एक पद बचेगा पूरे इस ब्रैकेट के अंदर, ठीक है। और ब्रैकेट के बाहर बी अपॉन ए है तो a square pi upon two है तो ए से ए कट जाएगा तो पाई ए बी बटा टू हो जाएगा, बचेगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, पाई ए बी बटा टू। तो ये यहाँ पे एक मिनट देखिए, आप यहाँ पे समझने की कोशिश कीजिए, थोड़ा सा यहाँ पे कंफ्यूजन आपको होगा कि ए स्क्वायर बाई टू पहले से है, ठीक है, और साइन इनवर्स एक का मान होता है पाई बाई टू, तो पाई ए स्क्वायर बटा चार ना हो जाएगा, तो पाई ए स्क्वायर बटा चार और इंटू बी अपॉन ए जो बाहर है वो, तो ए हर में है और ए स्क्वायर अंश में है, तो ए से ए एक कटेगा, एक ए बचेगा अंश में, तो A B pi a b upon four हो जाएगा, ठीक है। तो ये तो हमारा निकला जो छायांकित भाग आप क्षेत्रफल में सॉरी डायग्राम में देख पा रहे होंगे उसका, लेकिन हमको पूरे दीर्घवृत्त का निकालना है, तो इसके लिए हम जानते हैं कि सभी फलक समान होते हैं तो चार से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारा पूरे क्षेत्र का निकल जाएगा, ठीक है। जैसे अगर हम इसको एग्जाम्पल के तौर पे समझाना चाहूँ तो मान लीजिए आपके पास दो दो के चार सिक्के हैं, ठीक है, तो दो का मल्टीप्लाई अगर चार में करते हैं तो चार दूने का आठ रुपया हो गया, या फिर दो को अगर चार बार जोड़ते हैं तो दो प्लस दो प्लस दो प्लस दो यानी कि आठ हो गया। तो अगर समान होते हैं परिमाण के तो उसका हम गुणा कर देते हैं, तो चूंकि ये सबका जो है वो बराबर फलक है तो इसीलिए हम चारों का निकालने के लिए चार से मल्टीप्लाई कर देंगे एक में, एक का जितना आया है उतने में, ठीक है। तो एक का हमारा कितना आया है पाई ए बी बटा चार वर्ग इकाई। तो अभिष्ट क्षेत्रफल अगर हम पूरे का निकालेंगे तो चार गुणे क्षेत्रफल ए ओ बी, ए ओ बी यहाँ पे डायग्राम में देखिए ए ओ बी का क्षेत्रफल, ठीक है, तो चार गुणे ए ओ बी का क्षेत्रफल कितना आया है पाई ए बी बटा चार, तो चार से चार कट जाएगा चूंकि एक अंश में है और एक हर में है, तो हमारा बचेगा क्या पाई ए बी वर्ग इकाई, ठीक है। तो ये हमारा पूरा कंसेप्ट तरीके से मैंने बताया, ये अगर आपका आता है तो पाँच नंबर तो डेफिनेटली आपका कंफर्म है।
एंड देखिए दीर्घवृत्त और परवलय, यही दो पूछे जाते हैं अधिकतर एग्जामिनेशन में। मैं एग्जामिनेशन के पहले सोचूंगा और ट्राई भी करूंगा आपके लिए कि वृत्त का भी एक क्वेश्चन आपको इसमें का समझाऊं। एंड कैसा लगा ये वीडियो, क्या आपको वाकई में समझ में आया या नहीं, हमें कमेंट में ज़रूर बताइए। और देखिए दोस्त, अगर आप कॉपी पेन लेके प्रैक्टिस नहीं किए होंगे हमारे साथ तो बिल्कुल भी समझ में नहीं आएगा। एंड हमारे बताए हुए चीज़ों पे अगर अमल करेंगे और साथ साथ सॉल्व करेंगे तो ज़रूर आपको समझ में आएगा। इस वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए क्योंकि एग्जाम टाइम बहुत ही ज़्यादा नियर है। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।